बागी सारे सहारे छोड़ दिये उसको वो सहारा मिल जाता है मैंने कहा था ना सौाद ले करके देखो प्रयोग करके देखो जिन दूसरी चीजों पर निर्भर बैठे हो उनको एक बार के लिए थोड़े समय के लिए छोड़ करके देखो अपने आप वो ताकत जगेगी जो तुम्हारे भीतर है ऐसे दमझे लोगी किसी का पाओ बेलकुल ठीक हो पर उसके बाद भी बैसाखियों पे चलता हो तो पाओ की सारी मास्पेशियां कैसी हो जाएंगी उनका आकारी सिकुड जाएगा उनकी ताकत ही कमन हो जाएगी तो अब उसे अपनी मास्पेशियों की ताकत पढ़ानी है अपने पाओ में जान डालनी है तो उसे क्या करना पड़ेगा जैसे ही बैसाखिय को छोड़ेगा उसकी पाओ में ताकत वापस आने लगेगी कोई तरीका ही नहीं चोड़ने के लाव यगीन करना पड़ेगा कि हाँ ताकत है तो इसी लिए कहरा हूँ थोड़ा सा प्रयोक करके देखो एक बार को बैसाखिय को छोड़के देखो पाओ पे चलके देखो जैसे ये दिखाई देगा कि मैं बैसाखिय के बिना भी चल तो पाया ना एक दो कदम इसे ही पर चल पाया चलो दो कदम चला फिर गिर गया तो दो कदम चलना भी इस बात का प्रमाण है कि आज अगर दो कदम चलना हूँ तो कल चार कदम भी चल सकता हूँ और परसों दोड़ भी सकता हूँ कुछ भी रुक नहीं गया है क्यों रखता है बैसाखी क्यों महत्तो रखती है क्योंकि तुमने ये मान रखा है कि तुम लंगड़े हो तुम्हारे पाउ में कोई खोट है तब से कह रहा हूँ न कि तुमने मान रखा है कि तुम में कोई खोट है इसलिए तुम्हारे जीवन में बैसाखियों का बड़ा महत्तो आ गया है अब पूछो कि हमने क्यों मान लिया है गेम में कोई खोट है क्योंकि बच्चपन से ही तुम्हारे मन में यही बाद डाली गई है कि तुम में कोई कमी है उदारण तू रंग ज़रा गाड़ा है बच्चे का पैदा होते ही अरे क्लास में तिरी डस्वी पोजीशन आई है पड़ो उसमें वर्माजी रहते हैं उनके बेटे की चौती आई है फिर तुम टीवी खोलते हैं उसमें फिग्यापन कैसे आते हैं अगर तुम्हारे पास यह बाइक नहीं है तो तुम्हारा जीना विकार है रेमंट्स दे कम्प्लीट मैन यानि कि अगर तुम्हारे पास रेमंट्स नहीं है तो तुम इनकम्प्लीट हो चारो और से हर दिशा से तुम्हारे मन में यही बाट ठूसी जा रही है कि तुम में कोई कमी है फलानी कार और उसके नीचे क्या लिक क्या आएगा अब आया जीने का मज़ा इसका अर्थ क्या हुआ कि अगर वो कार नहीं है तो जीने का मज़ा नहीं है बाट ठीक है लोगा फेस्बुक पे जाओगे तुम्हारे किसी रिष्टदार की बड़े भाई की शादी हुई है वहाँ पे शादी की फोटो होगी जहाँ पते बतनी साथ में होगा नीचे लिखा ओगा उसका अर्थ क्या हुआ कि अगर शादी नहीं हुई और लड़की नहीं मिली तो तो हैपी नहीं होसकते हजार तरीकों से तुम्हें यह जटाया जा रहा है कि तुम में कोई कमी है और तुम्हें उस कमी को ऐसा ऐसा वैसा वैसा करकर के पूरा करना है तो बड़ी अजीव हालत है हमारी कि टांगे मजबूत पर हमारा ये ब्रेनवाश कर दिया गया है कि हम लंगडे हैं और हमें बैसाखियां दे दी गई है बात आ रही है समझे बिटा तुम हुमारे प्यार के काबिल भी तब हो जब तुम कुछ बन जाओगे क्या ही सुना नहीं तुमने जाओ पहले कुछ बन के दिखाओ इसका क्या हर्थ हुआ कि अभी तुम में कोई कमी है जब तक तुम कुछ बन नहीं गए तब तक तुम नालायक हो तुम्हारी कोई हैसियत नहीं तो इस कारण मन में बड़ी गहरी कुंठा भर जाती है हम सब बड़े कुंठित लोग हैं, बड़े गंतियां बैठी हुई हमें बता दिया गया एक खास किस्म का चहरा हो, तब तो तुम अच्छे हो, हमें बता दिया अगर तुम्हारे पास इतने पैसे हो तब तुम्हारा जीवन जीने लायक है तुम्हारे बोलचाल ऐसी हो तुम्हारे पास इतनी इतनी कौलिफिकेशन हो, तब तुम इंसान कहलाने काबिल हो नहीं तो तुम विर्थ हो तो हमें कदम कदम पर हमारे नाकाफी होने का एहसास कराया जाता है कि बात आरी है समझ मैं कुंठित लोगों ने हमें भी कुंठित बना दिया है स्वार्थी लोगों ने अपने स्वार्थ की खातेर हमें बिलकुल बर्बाद कर दिया है उन्हें कुछ नहीं करना है उन्हें बस अपनी दो पैसे की क्रीम बेचनी है पर उस क्रीम बेचने के लिए उन्होंने हमारे मन में ये कुंठा डाल दी है कि हमारा चेहरा खराब है तो इन बेवकूफों की वज़े से एक अच्छा खासा स्वस्थ बच्चा भी बीमार हो जाता है कोई बच्चा बीमार नहीं पैदा होता हर बच्चा स्वस्थ ही पैदा होता है मानसिक रूप से उसको ये तुम्हारा घर परिवार समाज है न ये बीमार करता है मानसिक रूप से बाप बेटे को लेकर के खड़ा हुआ है सामने से एक नेता काफिला निकल रहा है उसमें लाल बत्ती जल रही है आसपास दबंग लोग हैं बच्चा पुछता है पापा ये क्या है पापा बोलते हैं बड़े इज़त से देखो बेटा ये न बड़े नेता जी है वो निता जी क्या है वो कुछ नहीं हूँ शहर के गुंडे हैं बड़े वाले अब बच्चे के मन में क्या भावना घर कर गई कि जीवन में ये से बड़ा महत्वपून है क्या कि मेरे साथ दो चार हथियार बंद लोग चले कि मैं भी गुंडा हूँ और अगर मैं वैसा नहीं हूँ तो मैं तो सड़क के नारे खड़ा हूँ सड़क पे इनका काफिला जा रहा है और मैं क्या हूँ मैं बस सड़क के नारे खड़ा हूँ अच्छा खासा स्वस्त बच्चा था घूम रहा था उसके मन में अचानक से कुंठा डाल दी गई कि अगर वैसे नहीं हो तो बेकार हो कि बड़े नेताजी हैं इनको सलाम करो इनको इज़त दो दूर दूर होके खड़े हो वो लाल बत्ती है वो बड़ी आदर्णिये चीज होती है अब बच्चे के अंदर तुमने बीमारी बैठा दी वैसे ये जो टीवी चल रहा होता है सीरियल चल रहे होते हैं इनमें और क्या होता है अब घर के सारे सदत से वही देखे जा रहे हैं ये गंदगी सड़ी हुई गंदगी और साथ में बच्चा भी बैठके देख रहा है और बच्चे को क्या संदेश गया कि इसी को तो जीवन कहते हैं जो टीवी में दिखाया जा रहा है यही तो जीवन और इसमें जरूर कोई आनन्द है आनन्द ना होता तो मेरे घर के इतने लोग क्यों देखते हैं और रोज देखते हैं चो मतलब जरूर इसमें कोई बड़ी बात है तबाह हो रहा है न बच्चा भी बच्चा भी तबाह है